अरे मोदी का पुतला लगा करके आते जाते जितने जूते मारने हैं मारो।
प्रधानमंत्री मोदी का पहली बार agneepath भर्ती योजना के हो रहे विरोध पर बयान सामने आया है। इससे पहले बता दें कि नेताओं की तरफ से कई प्रकार की सफाइयां जरूर दी गई हैं। यहां तक कि तीनों सेनाओं के प्रतिनिधियों के द्वारा साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तमाम मसलों पर स्थितियां स्पष्ट कर दी गई हैं। उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी का आज पहला बयान सामने आया। नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं Bole Bharat. जिस तरीके से पूरा देश अभी agneepath की लथपथ में झुलस रहा है, उसमें सबसे ज्यादा असर बिहार से देखने को मिला। बिहार में जगह-जगह हिंसक प्रदर्शन हुई। हिंसक प्रदर्शन में करोड़ों का नुकसान होने का अनुमान लगाया जा रहा है। उसके बाद आज भी बिहार में 20 जिलों में इंटरनेट और टेलीकॉम जैसी सुविधाओं पर बैन लगाया गया है। इसके बावजूद अब देखने वाली बात है कि आगे क्या फैसला लिया जाता है। लेकिन इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक बयान सामने आया। सुनिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पूरे प्रदर्शन को लेकर के क्या कुछ कहा है।
निकालो। अरे मोदी का पुतला लगा करके आते जाते जितने जूते मारने हैं मारो। मोदी का पुतला जलाना है जलाओ, लेकिन देश की संपत्ति मत जलाओ, गरीब का ऑटो रिक्शा मत जलाओ, गरीब की झोपड़ी मत जलाओ।
तो देश में जब से agneepath भर्ती योजना लॉन्च की गई है तब से लेकर के अब तक लगातार हिंसक प्रदर्शन देखने को मिले हैं। क्या गैर संपत्ति, क्या, अ, सरकारी संपत्ति, दोनों तरह की संपत्तियों पर हिंसक प्रदर्शन हुए हैं। किसी के ऑटो, ट्रक, बसें जला दी गई हैं तो किसी के घरों पर हमले हुए हैं। यहाँ तक कि नेताओं को भी नहीं बख्शा गया। नेताओं के घरों पर हमले होते रहे, नेताओं पर हमले होते रहे, काफिले को रोककर उग्र प्रदर्शन किया जाता रहा। सरकारी संपत्तियों को इसमें सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया गया है। उसी पर प्रधानमंत्री मोदी का अब साफ-साफ यह कहना है कि अगर हमारी नीतियों के आप खिलाफ में है तो भी शांतिपूर्ण प्रदर्शन करिए। आपको पुतला जलाना है, आपको गालियां देना है, प्रधानमंत्री का पुतला जलाइए, गालियां दीजिए, लेकिन सरकारी संपत्ति का नुकसान ना करें। वैसे भी सरकारी संपत्ति हमारे ही टैक्स के द्वारा खड़ी की गई संपत्ति है और ऐसे में जब हम उन संपत्तियों का नुकसान करते हैं तो अपना ही नुकसान करेंगे। साथ ही साथ अगर गैर संपत्ति की मैं बात कर लूँ तो यह तो एक प्रकार का दंगाई का रूप देखने को मिलता है। हालांकि आज भी बंद का असर कितना बिहार में देखने को मिलेगा आगे आपको बताएंगे। जैसी तस्वीरें निकलकर सामने आएगी हम लेकर आप तक पहुंच जाएंगे। फिलहाल पूरे प्रदर्शन के दौरान हो रहे हिंसक प्रदर्शन पर आपकी क्या राय है?
कितना प्रतिशत छात्रों के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है? सबसे बड़ा सवाल छात्रों के लिए, उन अभ्यर्थियों के लिए जो फौज में जाने का सपना पाले बैठे थे, उन्हें क्या लगता है कि हिंसक प्रदर्शन से सरकार उनकी बातें मान लेगी? क्या इससे उन्हें यह बात की समझ क्यों नहीं हो पा रही है कि हिंसक प्रदर्शन करने से उनकी आवाज़ें, उनकी मांगे दब जाएंगी हिंसा के सामने? जो कुछ भी होगा आगे आपको बताते रहेंगे, समझाते रहेंगे। फिलहाल हिंसक प्रदर्शन करने से हमारी भी अपील है कि आप ऐसा ना करें।